हेलो गाइस, welcome back. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसी मिस्टेक के बारे में बताने वाला हूं जो स्पेशली नए क्रिएटर्स करते हैं, जिसकी वजह से उनका चैनल जब मोनेटाइजेशन के लिए वो अप्लाई करते हैं तो वहां से रिजेक्ट हो जाता है और कई बार तो यूट्यूब उनका चैनल TRMINATE भी कर देता है इस एक छोटी सी गलती की वजह से। तो ऐसी कौन सी गलती काफी सारे नए क्रिएटर्स करते हैं इसके बारे में तो बताऊंगा ही, उसको इंप्रूव कैसे करना है इसके बारे में भी बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटा सा सवाल है। सवाल यह है कि आपको क्या लगता है किसी भी वीडियो को वायरल करने के लिए या उस पर ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ लाने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या होता है? क्या इसके लिए आपका कंटेंट अच्छा होना चाहिए, यानी कि क्या आपकी वीडियो अच्छी होनी चाहिए, या फिर आपका थंबनेल क्लिकेबल होना चाहिए, या फिर आपकी वीडियो का एसईओ यानी कि टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन वगैरह ये सब जो है ये अच्छा होना चाहिए। अब वीडियो को वायरल करने के लिए ये तीनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है, लेकिन इन तीनों में से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है ये मैं आपसे पूछ रहा हूँ। इसका आंसर आप कॉमेंट में दे सकते हैं, मैं इसका आंसर कहीं वीडियो के बीच में आपको दे दूंगा। फिलहाल हम अपने वीडियो टॉपिक पे चलते हैं। तो देखिए, होता क्या है कि काफ़ी सारे नए लोग जब यूट्यूब पे आते हैं, वीडियोस बनाना स्टार्ट करते हैं, तो उनको एसईओ के बारे में पता चलता है। उनको लगता है कि भाई SEO, search engine optimization, oh my god, मतलब कैसे भी करके अगर मैंने एसईओ ठीक कर लिया अपने वीडियो का तो मेरी वीडियो वायरल हो जाएगी। और वीडियो का एसईओ इंप्रूव करने के लिए वो क्या करते हैं कि जहां जहां जगह मिले वहां बस भाई कीवर्ड्स भर दो, मतलब टाइटल में, डिस्क्रिप्शन में, टैग्स में हैशटैग्स लगा दो जितने ज़्यादा लगा सकते हो कि कहीं ना कहीं तो यूट्यूब एसईओ पिक कर ही लेगा ना कोई ना कोई कीवर्ड। और यही वो गलती है जिसके बारे में आपको वीडियो के स्टार्ट में बता रहा था। काफ़ी सारे नए क्रिएटर्स ये गलती करते हैं, इवन मैं भी करता था जब मैं स्टार्टिंग में यूट्यूब पे आया था। और ये करना गलत इसलिए है क्योंकि इसको यूट्यूब मिसलीडिंग मेटा डेटा में काउंट कर लेता है कई बार। यानी अगर आप ऐसे कीवर्ड्स यूज करते हो जो उस वीडियो से रिलेटेड नहीं है तो वो मिसलीडिंग मेटा डेटा होता है और कई सारे लोग ये चीज़ करते हैं। इसके अलावा यूट्यूब ने खुद ये बता रखा है कि आप जितने ज़्यादा हैशटैग्स अपने वीडियोस में यूज़ करोगे उतना ज़्यादा वो इरेलीवेंट होते जाएंगे, यानी कि वो बेकार होते जाएंगे। और अगर आप 60 से ज़्यादा हैशटैग्स यूज़ कर लेते हो किसी वीडियो में, जो बहुत ज़्यादा है, पर अगेन काफ़ी सारे लोग ये कर भी लेते हैं, तो यूट्यूब आपकी वीडियो को रिमूव कर देगा, हो सकता है आपके चैनल को TRMINATE भी कर दे, है ना। तो ये चीज़ आपको नहीं करनी होती है। और चलो मान लेते हैं कि आपने बहुत सारे कीवर्ड्स ऐड किए, उनमें से कुछ कीवर्ड्स पे आपकी वीडियो रैंक भी कर गई, ठीक है, पर अगर वो वीडियो ऑडियंस को रेलेवेंट नहीं लगेगी तो वो आपकी वीडियो को स्किप कर देंगे, जिससे आपका ऑडियंस रिटेंशन कम होगा और इवेंचुअली आपकी वीडियो का रीच भी डाउन हो जाएगा। तो इसलिए बहुत सारे कीवर्ड्स यूज करके भी कोई फायदा नहीं है। सबसे अच्छा तरीका यह है कि आपको अपने वीडियो टॉपिक से रिलेटेड दो या तीन कीवर्ड्स पिक कर लेने हैं, उसी को अपने टाइटल में यूज करो, डिस्क्रिप्शन में यूज करो और हो सके तो टैग्स में भी उसी को यूज कर लो। इसके अलावा हैशटैग जो यूज करते हो अपने वीडियोस में उसको पांच या छह से ज्यादा मत रखो। और वैसे भी यूट्यूब पे आपकी एसईओ वीडियो का कैसा है उससे बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है, पड़ता है फर्क पर बहुत ज्यादा नहीं पड़ता। सबसे ज्यादा फर्क इस बात से पड़ता है कि आपका कॉन्टेंट कैसा है, यानी कि आपकी वीडियो कैसी है। तो मैंने इस वीडियो के स्टार्ट में जो आपसे सवाल पूछा था उसका आंसर यही है कि आपका कंटेंट, आपकी वीडियो कैसी है, ये सबसे ज्यादा मैटर करता है। तो रादर देन कि आप एसईओ में बहुत ज्यादा टाइम इन्वेस्ट करो, उसकी जगह पे आप अपने वीडियो को इंप्रूव करने पे ध्यान दे सकते हो। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप नया यूट्यूब चैनल स्टार्ट करने के लिए चैनल आइडियाज ढूंढ रहे हैं तो आप इस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। Thank you.